हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो Navratri चल रहे हैं और हर घर में सबने ज़्यादातर व्रत रखे हुए होंगे, तो मैंने भी रखे हैं नवरात्रों के व्रत। तो आज मैं बना रही हूँ साबूदाने की खिचड़ी अपने लिए और उसी की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करूँगी। तो ये मैंने सबसे पहले एक कटोरी साबूदाना ले लिया है और इसको भिगो कर रख दूँगी पाँच से छः घंटे के लिए। देखिए, जब भी साबूदाने की खिचड़ी बनाए उसे सबसे पहले अच्छे से धोकर पाँच से छः घंटे के लिए भिगो कर रख दीजिए। ये देखिए, मैंने साबूदाना अच्छे से धो दिया है और अब इसे मैं भिगो कर रख दूँगी। तो एक कटोरी साबूदाने में मैंने डेढ़ कटोरी पानी डाला है और इसे फूलने के लिए पाँच से छः घंटे के लिए रख दिया है। अब पाँच से छः घंटे के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि साबूदाना अच्छे से फूल गया है। ये देखिए, साबूदाना अच्छे से फूल गया है। तो अब इसे हम निकालेंगे एक छन्नी में। देखिए, साबूदाना खिचड़ी जब भी आप बनाएं तो पाँच से छः घंटे कम से कम उसे फूलने के लिए लगते ही हैं। तो अगर आपको सुबह खिचड़ी बनानी है तो रात को भिगो दीजिए और अगर आप उसको शाम को बनानी है तो सुबह भिगो दीजिए। ये देखिए, मैंने छन्नी में निकाल लिया है। तो चलिए अब फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने लोहे की कढ़ाई ले ली है। उसमें सबसे पहले चढ़ा लिया है मैंने थोड़ा सा देसी घी और उसमें सबसे पहले अपनी मूंगफली को अच्छे से भून लूँगी। यहाँ पर मैं साबूदाने की खिचड़ी में मूंगफली की गिरी, टमाटर और दो आलू बारीक बारीक काट लिए हैं मैंने, वो सब सामान यूज कर रही हूँ। देखिए, मूंगफली की गिरी मैंने भून ली है। अब इसी कढ़ाई में थोड़ा सा देसी घी चढ़ाकर मैं सबसे पहले देसी घी को गर्म होने के बाद डाल दूँगी जीरा। आप चाहें तो सनफ्लावर ऑयल भी यूज कर सकते हैं। ये मैंने थोड़ा सा जीरा डाल दिया है। इसे जीरे को अच्छे से चटकने के बाद सबसे पहले डाल दूँगी मैं इसमें अपने आलू। मैंने आलू को बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है, अभी मैं आपको दिखा दूँगी। ये देखिए, आलू बिल्कुल बहुत ही बारीक बारीक काटे हैं मैंने। सबसे पहले हम आलू को अच्छे से भून लेंगे। अगर हम पहले टमाटर डाल देंगे तो हमारे आलू फिर खट्टाई में पकेंगे नहीं, तो इसलिए सबसे पहले अपने आलू को पका लेते हैं। अब आलू में हम डाल देंगे नमक। नमक हमें स्वाद अनुसार डालना है। देखिए, यहाँ पर मैं कुछ और भी मसाला यूज नहीं कर रही हूँ, सिर्फ नमक डालकर खिचड़ी बना रही हूँ। नमक और हरी मिर्च और टमाटर। देखिए, व्रत के लिए जब हम खाना बनाते हैं तो हमें बहुत ही ध्यान से बनाना पड़ता है, तो इसलिए मैं ज़्यादातर मसाला यूज नहीं कर रही हूँ। आप चाहें तो काली मिर्च और धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। नमक डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर दिया है। आलू हमारे पक गए हैं, तो अब हम इन्हें साइड में करके बीच में चिकनाई में डाल देंगे टमाटर और कटी हुई हरी मिर्च। यहाँ पर मैंने एक टमाटर ले लिया है कटा हुआ बिल्कुल बारीक बारीक, और दो ले लिए हैं हरी मिर्च। अब इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे। देखिए, इसे ज़्यादा टाइम नहीं पकाना है। अब टमाटर के पीस जिससे कि हमारी खिचड़ी में दिखेंगे, इस तरीके से ही पकाना है। और अब इसमें डाल देंगे हम अपना साबूदाना।
अब ये डाल दिया मैंने साबूदाना। अब साबूदाना को डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे और पाँच से सात मिनट के लिए इसी तरीके से इसे खुला पकाना है, इसे ढकना नहीं है। देखिए साबूदाना बहुत ज़्यादा चिपकता है तो इसीलिए इसमें चिकनाई थोड़ी सी एक्स्ट्रा ही डालनी चाहिए। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे हम अपनी मूंगफली की गिरी। मूंगफली की गिरी सबसे लास्ट में डालनी है। देखिए कढ़ाई में कितना ज़्यादा चिपकता है साबूदाना। अगर पॉसिबल हो तो हैवी थैली की कढ़ाई में ही साबूदाने की खिचड़ी बनाएं। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है तो इसमें डाल देंगे हम अपनी मूंगफली की गिरी। और अब हम अपनी गैस को बंद कर देंगे और मिक्स करने के बाद गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। साबूदाने की खिचड़ी खाने में गर्मा-गर्म ही अच्छी लगती है, तो आप भी ट्राई कीजिए एक बार ये रेसिपी। और आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.